नमस्कार मगाय त्रिकुर राष्ट्रता को पहरेदारी जनाधिकार को पक्ष्यामा खवरदारी न्यूस देपाल टेलिवीजन को प्रस्तुती गंड़की एक्स्प्रेस मा यहालाई स्वागत छा पोखरा प्रसारण केंद्र को प्रस्तुती गंड़की एक्स्प्रेस शुरुगराउं आज जको समचार का हेड्लाइन्स बाट गंड़की प्रदेश सरकार द्वारा दोश वर्ष मुनी र साथी वर्ष माथी का नागरिकलाई निसुल को पुचार को घोशडा कैंसर को पुचार मा एक लाग सम्मको खर्चबे होरने सरकार को निर्ड़ए मनांग बासी बाडी र पहिरो को उच्च जोखियम मा याता यात संपर कविछेद खाद्यान न खानेपानी र विद्धुत को अबाब राज संत्र को निसानी रत्न मंदिर को शबई कक्षिय अबलोकन गर्न आंतरिक परिये टक को माग दरवार खुला भाई को डेड़ महिना मा साड़े साथ लाक राजस्चो संकलन बुडी गंड़की जलविद्युताय जनाको फिल्ड कारिक लएको उद्घाटन वसी काम शुरू दुईशे 66 मिटर अगलो डैम बननी राव फेबाताल की नारिश्तित भलिवल कोड जाड़ी मा परिड़त कोड को सम्रक्षन तरफ प्रदेश सरकार को ध्यान जाना वसी अब गंड़की एक्सप्रेस वस्तार मा सुरुगरों प्रदेश सरकार को स्वास्ते सुविधा प्रसंगवाट गंड़की शरकार ले 10 वर्ष भंदा मुनीर, 60 वर्ष भंदा माथिका नागरिक हरुको निशुल को पुचार को घोशडा गरेको छा आर्थिक वर्ष दुहाजार असी एकासी को बजेट मार्फत सरकार ले कैंसर को पुचार मा एक लाग सम्मको खर्च अब्य होने डायलसिस्यवालाई थप प्रभापकारी बनावना 6,66,88,000 बिन्योजन गरियेको छा म्रिगवला रोगबाट ग्रस्त भायका हरुले सोजिले डायलसिस्यवापाउने अवस्था छाईना पालो कुर्णू पर ने रयोटा विरामिको म्रित्त भायपसी मात्र अरकाले पालो पाउने डर लाग दो अवस्था को अंतिय होने पर छा इसका लागी राजवेले उपकरान खरीद डॉक्टर को प्रवंदमा ध्यान दिनू पर छा निमोनियार पाठे घर को मुख कैंसर पचार का लागी पनी प्रदेश सरकार ले बज़ेट विनियोजन गरेको छा सहजर सर्वसुलब स्वस्थे पचार नागरिक को अधिकार हो आधार्भुत स्वस्थे सुबिदा जनता को नईसर्गिक अधिकार हो समिधान पदल्ट यो सुबिदादीने मामिलामा शरकार जिम्मेवार बन्नू परछा जनताले आधार्भुत स्वस्थे शुबिदा घर दयलों मैं पाउन्नू परछा तर दुखका सात बहन्नू परछा नेपालमा स्वस्थे च्ष्येत्र अस्त व्यस्त छा सरकारी अस्पताल हरू गुड़स्तरी उपुचार दिनवाट चुके काशन। निजी स्वास्ते संस्ता हरू और साध्धाई महंगाशन। कोविडुन नाइस कालिन समयले नेपाल को स्वास्ते सेवाको शेत्र कती कमजोर रहे सभन्ने प्रमाडित करेके हो। स्वास्ते सेत्र को अस्त विस्तता आवारे पटक पटक आवाज उर्दे आई रहेको शा तरती आवाज हरू तर्फ कोसेईले ध्यान पूग न सकेको शाईन। गड़तंत्र दिवस्को अबसरमा रत्नमंदिर दर्वार सर्व साधरन का लागी खुला गरियो। दर्वार बनावन भायको हो। यो दर्वार मा चीन का प्रधान मंत्री बेलायत की महारानी जोस्ता बिशेष्ट वेक्टित्वायर आश्ट्राइलीन भायको थियो। दर्वार भित्र बईठक कक्षिय, राजारानी स्वैन कक्षिय, साही नातेदार का स्वैन कक्षिय हरू प्रध डाइनिंग हल गरी एक गार कोठा छन। टिकट काटेर रत्नमंदिर हेरना पुगे का हरू दर्वार को भित्री भागमा प्रवेश्ट न पाउदा खिन्न हुनेगरे को स्तानियक बुजाई छा। राजा बिरेंद्र रवहा का परिवार को दर्वार हत्या कांडमा मृत्त भाई पछी यो दर्वार नेपाल ट्रोस्ट मात हत्मा राखिये को छियो। नेपाल ट्रोस्ट की सुचना अधिकारी सरश्वती पौडेल खनाल ले एस वर्षभित्रई दर्वार को भित्री कोक्षे सम्मा वलोकन का लागी खोली ने तयारी भायको बतान भायको छा। दर्वार खुला भायके दिन सस्कृती परियेटन तथा। नागरिक उड़ैन मंत्री शुदन की रातिले चाड़ै भित्री भागपनी सरवसाधरन का लागी खुला गरीने बतान भायको छियो। दर्वार खुला भायको डेड महिनामा साडे साथ लाख राजश्यो शंकलन भायको खनाल को भनाई छा। असार मसांत सम्मा 8,174 जनाले दर्वार को अवलोकन गरेको कार्य लाएको भनाई छा। जस्मद्दे 1,2 बिदेशी परियाटक्षन। नियाय पालिका को नियाय प्रडाली जहन जटीलो पत्यार लागदो महंग हुदा शर्वसाधरन। नियाय को खोजीका लागी नियाय लाएको धोका सम्म पुग्णनानै नचाहाने अवस्चा श्री जना भायको छा। बिगत को तुलानामा अहिले नेपाल को नियाय प्रडाली बड़ी आलोचित रव्विबादित भायको देखिन छा। समाईमा नियाय दिन नसक्दा नियायलाए माथिनेई प्रश्णा खडा भायको छा। सानालाई अईन ठुलालाई चोईन नेपाल को कानून दय बले जानून समपती सिध्यायर सुकुम्बासी हुनुछ भने मुद्दा मामिला गर इकेही भनाई हरू नेपाल को नियायलाए बात बेला बेलामा भायका त्रूटी विरुद्धोमा नेपाली समाज मा प्रचलित भनाई हुन। गड़तंत्र आउन्व गाडी खास्य विवाद रो आलोचित नभायको नियायलाए गड़तंत्र प्राप्तिपशिका वर्षमा भनी बड़ी आलोचित रो विवादित भायको देखिन छुन। सोतंत्र नागरिक का मनमा बिविन्न विचार उत्पन्न हुनु शोबाविखो। सानातिना समस्यालाई इस्तानिय तहमाने समधान गर्ना उड़ासम्म नियायक निकायक ववस्ता गरियेको छुछ। स्थाप अलोचित नियायक ववस्तानिय राज्यवाटने प्रभावकारी कदम चाल आवस्तेख देखिन छुछ। प्रहित नियाय पालिकालाई गती दिनु रो जनताकु आखामा नियाय लएले संपाधन गरेकु नियाय प्रती विश्वास जगाउनु आजकु आब सिक्ता हो। जनाको निर्मार शुरुहुने अपेक्षिया बडेको छा। पारेकारी अधिकृत माद जगत श्रेष्ट नियूप तहनु भाएको छा। आयो जना बनावने लक्षे सहीद हाल संपा करीब 42 अर्व खर्च भाई सकेको छा। इसते ही सरकार ले बुडी गंडकी का लागी भंदाई पेट्रोलियम पदार्थ वाट प्रती लिटर दोस रुपईया का दरले 72 अर्व भंदा बड़ी शंकलन गरी सकेको छा। अहीले भने शरकार ले पुर्भादार विकास सुलका का नाम मा उक्तरकम उठाउदे आये को छा। यो आयो जना को निर्माड कारी अगी बड़े का ले राश्ट्रे गोरुप को आयो जना छिट्टे अगी बड़ने कमपनी का प्रमुखले बतान भाई को छा। लामो समय बाडी को जोखिम यातायाद बाट बंचित भायकार अन्य समस्या जले का मनांगी हरू आकास गर्जदा समेत जहस्की ने गरे का छन। दुई बर्ष अगी ठुलो वर्षा संगे आयको बाडी पहिरो का कारण दुई महिना सडक संजाल वाट विच्छेद रहन परेक थियो। शडक संजाल विच्छेद हुदा यहांका वासिन दाले खाद्यान न खाने पानी विद्दुत को अबाब भोगे का थिये। वर्षामा मा त्रहाईन अन्य समय मा पनी मनांग को यात्रा सहज भाने छाईना। एस मा पनी वर्षा सुरुवाद भाय संगई जो खीम बढ़ने गर्छा। वर्षामा परने जरी का कारण एस ठाउमा मर्मत गर्न न भ्याउँ देई और को ठाउमा शडक भत्कीने हुदा मनांग जाने इस्तानियत था। जो कोही परिये टकलाई आवत जावत मा समस्या हुने गरेको नासो गाउपाली का पांच का उड़ा दक्षे थुदेन लामा बतान हुँछा। चामे गाउपाली का एक तिमांग खोलामा बने को काटे पुल गत हपता भत्कीयों। यात अबरुद्ध भायों दोहजार अठतर अस्तार एक माय को बाडी ले मोटरेवल पुल भत किये पशी बनाई एक काठे पुल को काठ कुही पशी यात यात समित अबरुद्ध भाय को छा। अहीले सबारी आवत जावत हुना सकस भाय को छा। जल्ला प्रसासन कारलाय मनांग ले शड़क संजालन गरना ताकेता गरे पशी ततकाल का लागी गोर्जो टारना काठे पुल को ठाउमा काठ कई पुल नर्माड गरे। जिल्ला भर 5 वटा काटेपूल रहेको मनाग माद चामे गाउपालिका माद 3 रा मनाग दिश्यांग माद 2 वटा रहेको प्रमक्स जिल्ला अधिकारी सुप्रभा ढूंगेल खनाल ले जानकारी दिन भायको छा डिविजन बन कारलाय परवतले जिल्ला को जल्जला गाउपालिका आठ नागली वांको फर्सेबाट चितूआ को जूदय उद्धार गरेको छा असक्त एक बर्षे चितुवालाई उद्धार गरेरा डेविजन बन कारलाई मा राखियेको छा। असक्त एक बर्षे चितुवालाई मा राखियेको छा। गाउपालिकाले बर्षाई आमको समय मा पालिका भित्र का मुख्य मुख्य ग्रामिक शड़क मर्मत सम्भार का साथ ही शड़क संजालन राखन शड़क हेरालू परिचाल गरेको छा। गाउपालिकाले पालिका भित्र पंद्र शड़क हेरालू नियुक्त गरी परिचालन गरेको छा। गाउपालिका का अद्दक्षे राज़्ो गुरूं का अनुसार छनोट मा परेका शड़क हेरालू लाई तालिम शमेत प्रदान गरियेको छा। नियुक्त भाय का शड़क हेरालू ले गाउपालिका अड़ा कारलय रोड़ा को प्राविदिक को निगरानी तथा निर्देशन मा अड़ा भित्र मा मुख्य मुख्य शड़क मा नियमिती यातायात संचालन गर्ने गरी काम गर्नेशन। नाला सड सफाई गर्ने, खालडा खुल्डी पूर्ने, भल कटाउने, शड़क मा पानी बग्न नदीने, जाड़ी तथा जारपात हटाउने, शड़क अतिक्रमडबात जोगाउने लगायत काम गर्नेशन। सानातिना भल पानी र पहिराले भदकाय का शड़क समय मां मर्मत गर्ना न सकदा, शड़क मां धेरेई श्यती हुने गरेको छा। नेपाली बजार मां भीवार सुनको मुल्य ले नईया रेकॉर्ड कायम गर्ना सफल भायको छा। सुनको मुल्य हाल समकई उच्च बिन्दु मां पुगेको हो। एस अगी गतजेट उन्ना इसकते हाल समकई उच्च मुल्य मां सुनको कारबार भायको थियो। उक्तदीन सुन प्रती तोला 1,13,300 रुपईया मा कारोबार भाय को थियो, आजो सुन प्रती तोला 1,13,006 रुपईया पुगे को छा, यो मुल्ले पच्छिल्लो रेकार्ड भंदा 300 रुपईया बड़ी हो, नेपाल सुन चादी वेवसाहिमा संका अनुसार आजो छापावाल सुन प्रती तोला 1,13,006 रुपईया रतेजावी सुन प्रती तोला 1,13,050 रुपईया मा कारोबार भायी रहे को थियो, आजो चादी को मुल्या हाल संबकई उच्छ बिंदु मा पुगे को थियो, बुदबार बनेको उच्छ मुल्ये को रेकार्ड एश दीन तोडिये को आज चादी को मुल्या प्रती तोला 1,004,95 रुपईयां पुगे को नेपाल सुन चादी व्यवसाही महा संगले जनाये को थियो, थियो, बीच भलिवल समुद्र की नार्मा खेलीने बीच भलिवल भू परिवेश्टित नेपाल का लागी कहां खेलाओने भनने केही समय दुविदै रहो पछी फ्यवाताल की नार्मा रहे को युटा कोट रन थाप नया तीन कोट बनायरो प्रत्योगिता संपन न गरियो तेस बेला बीच भलिवल कोट बनावना राष्ट्रे खेलकुद परिशरले साथी लाग रुपईया खर्च गरेको थियो सो प्रत्योगिता पछी एक दुई वटा थप प्रत्योगिता भाय अहीले परवात हेरदा कोट को नामो निसान नही देखी दैना नेपाल ट्रस्ट मा तहत रहे को यो जग्गा मा अहीले काडे तार लगाईयेको छा कोट शेत्र अहीले जाडी बनेको छा परिशदले नेपाल ट्रस्टंगा मौखिक सहमती गरी कोट बनायेको शदस्य राजवेस कोरूंग बतावन हुँँच साठी लाख लगानी भायपनी नेपाल ट्रस्टंगा लिखित समझाउता नई नगरी कोट बनायेको थियो राखेप सदस्य गुरूंग ले तियो बेला अस्थाई रूपमा कोट बनायेरा प्रत्योगिता गरीएको जनाव दै अब राखेप मार्फत नेपाल ट्रस्टंगा सम्रक्षण का लागी विशेस पहलगरने उल्लेक करन भाय समुद्रको आवास्तिने तालकिनार हिमाल समेत छरलंग देखिने ठाउमा रहेको कोट जोगाव न सके खेलकुद को विकास संगई परेटन प्रवर्दन मा समेत सहयोग पुगने भलिवल संग कास्की का ततकालीन अधक्षे भीम पराजोली बतान होंच तालकिनार मा बनाई एको बीच भलिवल कोट सरकारवाला को बेवास्ता का कारण घासे मैदान बनेक हो गौंडकी प्रदेश खेलकुद परिसर सदश्य सचीव स्रीधर सर्माले बीच भलिवल कोट को सम्रक्षण गरनू प्रदेश को पनी दाहित्तो भायकाले आवसेक पहल गरीने बताऊन हुँँँचा अब मौशम समाचार देस भर आंसिक देखी सामान ने बदली रहने जलत था मौशम पुर्भानुमान महा साखाले जनाये को छा देश का पहाडी भुबाग का केही स्तान हरुमा र बाकी भुबाग का थोरे इस्तान हरुमा हलका देखी मद्द बढ़ बड़ा देश भर आंसिक देखी सामान ने बदली रहने जलत Thanks मौसम खबर संगई हामी गोंड़की एक्स्प्रेस को अंते मा आईपुगे का छाउँ जादा जादे हेडलाइंस न्यूज पुनहा एक पटक गोंड़की प्रदेश सरकार द्वारा 10 वर्ष मुनीर 7 वर्ष माथिका नागरिकलाई निसुल को उपचार को घोशडा कैंसर को पुचार मा एक लाग सम्म को खर्चबे होने सरकार को निर्डए मनाग बासी बाडी रपहिरा को उच्चा जोखिम्मा यता याद संपर्क विछेद खाद्यान न खानेपारी रविद्दुत को अबाब राज तोंत्र को निसानी रत्न मंदीर को सबैक अक्षिय बलोकन गरन आंतरिक परिये टक को माग दर्वार खुला भाई को डेड महिना मा शाड़े स्ताथ लाक राज़स्चो संकलन बुडी गंड की जल विद्धुत आयज़ना को फिल्ड कार यलाई को उद्घाटन पसी काम शुरू दुई से तिर सथी मिटर अगलो डैम बनने प्रॉफ यवाताल किनारिस्तित भलीवल कोट जाड़ी मा परिड़त को समरक्षन तरफ प्रदेश सरकार को ध्यान जाना आवसिक दर्शक ब्रिंद न्यूस नेपाल टेलिवीजन मा गंड की प्रदेश को प्रस्तुती गंड की एक्स्प्रेस आजलाई एतिनेई हाम रा प्रसारण हरू यूटूब ट्विटर फेस्बूक र इंस्टाग्राम समित हिरना सक्ण हुनेच राष्ट्रेता को पहरेदारी जना अधिकार को पक्ष्यमा खवरदारी हिर दे रहन होला न्यूस नेपाल टेलिवीजन नमस्कार